नमस्कार, स्वागत है आप सभी का The Bihar Top में। मेरा नाम उदीप तारन है। देखिए, इस वक्त अगर बिहार में किसी नेता की सबसे अधिक चर्चा हो रही है तो वो नेता लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष सजमुई सांसद chirag paswan है। chirag paswan ने बाजी मार ली है। न सिर्फ बाजी मारी है बल्कि बिहार में सबसे सशक्त नेता के रूप में उभर कर सामने आए हैं। आप इसे इस तरीके से देखिए कि देश की सबसे बड़ी राजनीतिक दल, सबसे शक्तिशाली राजनीतिक दल बीजेपी ने भी चिराग को अपना हिस्सा बनाया है, चाहे खुशी से मनाया हो या मजबूरी में, लेकिन चिराग आज सबकी जरूरत बन पड़े हैं। chirag paswan जैसे ही nda में सीट बंटवारा का ऐलान होता है, उनकी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी भी मंच पर मौजूद रहते हैं। उसके कुछ ही देर बाद चिराग ने एक बेहद इमोशनल पोस्ट लिखा है फेसबुक पर। हालांकि ये पोस्ट देखने में साधारण लग रहा है, इसमें सिर्फ तारीख का जिक्र किया गया है, 5 जुलाई 2021, और पूरे परिवार के साथ चिराग अपनी तस्वीरें जो हैं वो साझा किए हैं। तस्वीर में आपको उनकी माताजी दिखेंगी रीना पासवान, उनके जीजा अभिषेक भारती दिखेंगे, पूरा परिवार जो है वो दिख रहा है। अब देखिए, इस तारीख पे चर्चा हम इस वीडियो में करेंगे, क्यों ये तारीख चिराग को याद है, क्यों ये तारीख चिराग को राजनीति में स्थापित करने वाला तारीख बना। लेकिन इस तारीख से पहले हमें चलना होगा साल 2020 में, अक्टूबर का महीना, तारीख 8 था, मतलब 8 अक्टूबर 2020, जिस दिन दिवंगत नेता रामविलास पासवान ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। अंतिम संस्कार होता है, chirag paswan अलग थलग पड़ जाते हैं। लेकिन उससे भी पहले थोड़ा चला जाए, जब रामविलास पासवान की राज्यसभा की सदस्यता तय हो रही थी, उस समय Nitish कुमार ने मुखालफत किया था रामविलास पासवान का। इसके बाद रामविलास पासवान का जब जन्मदिन था, उस दिन भी आपको याद होगा कि आ, Nitish कुमार ने उन्हें फोन करके बर्थडे विश नहीं किया था। प्रधानमंत्री से लेकर तमाम बड़े नेताओं ने विश किया, लेकिन सीएम Nitish रामविलास पासवान को बार-बार नीचा दिखाने का प्रयास करते रहे और यही कारण था कि उनका बेटा, रामविलास पासवान का बेटा chirag paswan जो है वो ये मन में ठान लेता है कि Nitish कुमार को गद्दी से हटाना है। और इसके बाद अक्टूबर माह में फिर देहांत हो जाता है, निधन हो जाता है रामविलास पासवान का। उसके बाद बिहार का विधानसभा चुनाव होता है, जिसमें चिराग जो है वो Nitish कुमार के खिलाफ प्रत्याशी उतारते हैं और Nitish कुमार को भले ही सीएम की गद्दी से नहीं उतारते, चूंकि उसमें बीजेपी की भी मजबूरी होती है, बीजेपी को बिहार में सरकार बनाना होता है, इसलिए वो चिराग को नजरअंदाज कर देते हैं, दरकिनार कर देते हैं और Nitish कुमार के साथ सत्ता में आ जाते हैं। लेकिन Nitish कुमार का कद 2020 के 24 नवंबर को वो नहीं था जो पहले हुआ करता था। 70 विधायकों वाली Nitish कुमार की जदयू अब 45 विधायकों वाली Nitish कुमार की जदयू बन चुकी थी। इस कारनामे के पीछे chirag paswan सबसे बड़े नेता बनकर सामने आए थे, जिसका दर्द आज भी जदयू को है। आज भी जदयू के कई ऐसे नेता हैं जो बार बार इस बात को दोहराते हैं कि Nitish कुमार, अब Nitish कुमार भी कहते हैं कि chirag paswan ने जदयू के कद को छोटा कर दिया। और उसके बाद लगातार एक सिलसिलेवार तरीके से चिराग जो है वो Nitish कुमार की नीतियों पर, Nitish कुमार की कार्यप्रणाली पर, Nitish कुमार के लॉ एंड ऑर्डर पर सवाल उठाते रहते हैं। और उसके बाद फिर 2021 में पार्टी जो है वो टूटती है। न सिर्फ टूटती है बल्कि पशुपति कुमार Paras जो हैं, जिनके बड़े भाई रामविलास पासवान ने सब कुछ किया। अगर बिहार में भाईचारा का प्रेम या, या फिर जो भ्रातृ प्रेम होता है, भाई का प्रेम होता है, तो उसके उदाहरण के तौर पर रामविलास पासवान को याद किया जाता है। अपने दोनों भाई रामचंद्र पासवान और पशुपति कुमार Paras को उन्होंने सींचा, उन्होंने बनाया, बिहार सरकार का मंत्री बनाया, सांसद बनाया, अपनी सीट हाजीपुर दे दी पशुपति कुमार Paras को। लेकिन वही पशुपति कुमार Paras Nitish कुमार और उनकी पार्टी जदयू के संपर्क में आकर चिराग से बगावत कर बैठते हैं, धोखा देते हैं। chirag paswan की पार्टी को तोड़कर पांच सांसद अलग हो जाते हैं। इसमें खगड़िया से महबूब अली कैसर होते हैं, वैशाली से वीणा देवी होती हैं, नवादा से चंदन सिंह होते हैं, समस्तीपुर से प्रिंस पासवान होते हैं और हाजीपुर से पशुपति कुमार Paras होते हैं। उसके बाद chirag paswan, ये सब ऐसा परसेप्शन बना बिहार में कि chirag paswan अब राजनीतिक रूप पर खत्म हो गए। पिता के जाने के बाद वो ना पार्टी संभाल सके, ना उनकी विरासत संभाल सके, ना उनका जनाधार संभाल सके। लेकिन चिराग ने जो परिपक्वता दिखाई, जो मैच्योरिटी दिखाई उस वक्त, वो बिहार में जो युवा नेता हैं उनके लिए सीखने का बात है। चिराग धैर्यवान की तरह काम करते रहे। बिहार में कई बार यात्रा किए, कभी आशीर्वाद यात्रा, जनसंपर्क यात्रा, बिहार फर्स्ट, बिहारी फर्स्ट महासंकल्प यात्रा। बिहार में कहीं भी किसी को कोई मुसीबत हो, किसी के घर कोई घटना हो, घटना घट गया हो या कोई भी बड़ा इंसिडेंट हो, तो वहां चिराग पहुंचते हैं। ना सिर्फ पहुंचते हैं, और ऐसा करते करते chirag paswan एक बड़ा जनाधार बिहार में जो था भी, उनका एक लेगेसी था भी, पॉलिटिकल हायरार्की था उनका रामविलास पासवान का, उसे रीस्टैब्लिश करते हैं, पुनर्स्थापित कर लेते हैं। और उसी का परिणाम है कि 2024 लोकसभा के अभी 10 दिन पहले तक ये चर्चा बेहद आम थी कि chirag paswan को दो सीटें मिलेंगी, कोई तीन सीट कह रहा था।
और पशुपति कुमार Paras को भी तीन सीट मिलेगा। लेकिन बीजेपी के इंटरनल सर्वे ने इस बात को स्पष्ट कर दिया कि चिराग से अगर बैर होगी तो जनता आपका खैर नहीं रखेगी। बीजेपी जानती है इस बात को कि बिहार के चालीसों लोकसभा सीट में बिहार की दूसरी सबसे बड़ी आबादी जो है पासवान जाति, जो करीब साढ़े छह प्रतिशत इनकी आबादी है, बिहार का कोई भी ऐसा लोकसभा सीट नहीं होगा जहां पर कम से कम उनका पचास हजार वोट नहीं हो। सबसे कम आरा लोकसभा में पासवान वोट माना जाता है पचास हजार। कई ऐसे लोकसभा है जहां पर पासवानों की संख्या दो लाख है, ढाई लाख है। <clears throat> वहां पर बीजेपी को गच्चा लगता, वहां पर बीजेपी को बड़ा सेटबैक लगता। बीजेपी के सर्वे ने इस बात को स्पष्ट कर दिया था। और बीजेपी कभी भी सामने से chirag paswan से दुश्मनी नहीं की। बीजेपी ने Nitish कुमार के दबाव में, Nitish कुमार के प्रेशर में, उनकी पार्टी जब टूटी तो बीजेपी चुप रही। बारह जनपद जब खाली कराया गया दिल्ली में, बीजेपी ने कराया Nitish कुमार के इशारे पर। ऐसे कई घटनाक्रम हुए जब लगा कि बीजेपी भी चिराग के खिलाफ है, लेकिन बीजेपी दरअसल Nitish के प्रेशर में थी। लेकिन इस बार बीजेपी ने उस प्रेशर को खत्म कर दिया। chirag paswan मजबूरी बने, chirag paswan Nitish कुमार से बड़े नेता बनकर उभरे हैं। Nitish कुमार के पास जितना बड़ा जनाधार है उतना उससे बड़ा जनाधार आप कहिए chirag paswan के पास है। और यही कारण है कि आज chirag paswan बीजेपी के सबसे प्रमुख सहयोगी दल बिहार में बन चुके हैं। तो उस तारीख का जिक्र किया गया है, पांच जुलाई दो हज़ार इक्कीस, रामविलास पासवान का जन्म दिवस, और इसी दिन Nitish कुमार से दुश्मनी chirag paswan की शुरू हुई थी, जिसमें आज chirag paswan जीते हैं। पशुपति Paras का ज्यादा जिक्र हम इसलिए वीडियो में नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो बिहार की राजनीति में Nitish कुमार के एक मोहरा बनकर रह गए। खेल Nitish कुमार खेल रहे थे, मोहरा पशुपति कुमार Paras थे और निशाना chirag paswan थे। बीजेपी साइड में खड़ी होकर तमाशा देख रही थी, लेकिन अब बीजेपी को रियलाइज हुआ कि चिराग के बिना बिहार का नैया पार लगाना मुश्किल है। तो chirag paswan के लिए बेहद खुशी का पल है। पांच लोकसभा सीट उनको मिला है, हाजीपुर, जमुई, समस्तीपुर, वैशाली और खगड़िया। नवादा उनके हिस्से में नहीं आया है। तो ये पांच सीट पर प्रत्याशी कौन होंगे इस पर अब चर्चा है। हाजीपुर तो चिराग लड़ रहे हैं, उन्होंने कह दिया खोलकर। जमुई से कौन होगा, समस्तीपुर से कौन होगा, ये अब चर्चा का विषय है। लेकिन chirag paswan और उनके समर्थकों के लिए कल का दिन और अब आने वाले दिन बेहद शुभ होने जा रहे हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। मेरा नाम उदीप तारन है, बहुत बहुत शुक्रिया।